प्रेटन स्थलों और जैब विविधिता के लिए दुनिया भर से लोगों के बीच ये एक आकर्शन का केंद्र है दोस्तों बने रहें अन्तक हमारे इस वीडियो के साथ क्योंकि आज की इस वीडियो में थाईलांड के बारे में कुछ ऐसे ही रोचक और मज़ेदार फाक्टस आपको बताने बाले हैं जिसे जानकर आपको भी मज़ा जाएगा लेकिन दोस्तों इससे पहले कि वीडियो शुर प्रियां करते लोग और धेर सारा मनुरंचन याद आने लगता है और सही बात भी है यहां हर साल लाखों पर एटन थाइलांड की और अपना रुजहान दिखाते हैं थाइलांड का मतलब होता है फ्री लैंड यानि आजाद भूमे थाइलांड को पहले श्याम देश के नाम से भी जाना जाता था इस देश पर कभी भी किसी आन्य देश का कबजा नहीं रहा अकसर लोग मानते हैं कि भारत में ही सबसे ज्यादा अंधविश्वास प्रचले थे लेकिन आपको ये बात जानकर हैरानी होगी कि थाइलांड अंधविश्वासों में भारत से एक कदम आगे यहां के में भूत प्रेतों को लेकर एक जीब किस्म की मानता है थाइलनड में कई लोग भूत प्रेतों से बचने के लिए अपने घर में उनके लिए अलग कमरा बनवाते हैं यह तो कमाल ही हो गया, अगर आप थाइलेंड जाना चाहते हैं तो आप को यह बात पता होनी च दाय यहां के the island के लोग बहुत धर्म को मानते हैं। लेकिन यहां आज भी ум और विश्नु की पूजा होती है। थाइलेंड के राजपरिवार अपने आपको भगवान राम के पुत्र कुष का वंशज मानते हैं। आपको इबात जानकर हरानी होगी कि थाइलेंड का राश्ट्रिय ग्रंथ राम की इन है जो रामायन का थाई वर्जिन है। थाइलेंड का राश्ट्रिय चेन गरूड है, ग 1848 में इसका नाम बदलकर थाइलेंड रखा गया दुनिया में कई देशों में शरीर के किसी खास अंग को लेकर अलग-अलग मानेता हैं ऐसी ही एक मानेता थाइलेंड के लोगों में भी है यहां के निवासी अपने माथे को सबसे पवित्र अंग मानते हैं यहां पर दूसरे इंसान के माथे पर हाथ लगाना अच्छा नहीं माना जाता तो यह थी थाइलेंड के बारे में कुछ बेहती मज़ेदार बाते हैं तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी अपनी राय हमें नीचे कॉमेंट बॉक्स में दीजिये न और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें और अपने दो-चार दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा तो चलिए मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ अगली बार थन्यवाद